नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज जो है वो 9 जनवरी 2021 जो है वो तारीख है। शिक्षा से संबंधित लगभग 8 न्यूज जो है वो निकल कर आई हैं, सभी की जो है वो एक एक करके बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली न्यूज है 69,000 सहायक अध्यापक भर्ती से संबंधित कि खाली पद जो है उनको भरने के लिए होगी तीसरी काउंसलिंग। तो जो इसका इंतजार कर रहे हैं वो जो है इस पर ध्यान दें। और अभ्यर्थी जो है उनके लिए एक अच्छी खबर है कि दो काउंसलिंग के बाद शिक्षक भर्ती जो है उसके खाली पदों को भरने के लिए तीसरी काउंसलिंग जो है वो कराई जाएगी। शुक्रवार जो है उसको ये आश्वासन राज्य शैक्षिक प्रबंधन और प्रशिक्षण संस्थान जो सी मैट है उसके निरीक्षण को आए स्कूल महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने जो है वो दिया है। बाकी वही सारी चीजें नीचे तक लिखी हुई हैं। नेक्स्ट न्यूज है आपकी एनडीए परीक्षा से रिलेटेड कि एनडीए परीक्षा के लिए आवेदन जो है वो शुरू 19 जनवरी तक जो है वो है मौका। तो बोर्ड परीक्षाएं जो है उनकी आगे तिथि बढ़ने से मिलेगा पक्की तैयारी का समय। एनडीए के बारे में यहाँ पर सारी चीजें लिखी हुई हैं, जो भी इससे संबंधित छात्र हैं या आपके घर में कोई छात्र हैं तो उनको ये जानकारी पहुंचा सकते हैं। बाकी यहाँ पर और भी चीजें लिखी हैं, आप वीडियो को पॉज करके स्वयं से भी पढ़ सकते हैं। अमर उजाला जो है पाठकों को विशेष स्कॉलरशिप का भी ऑफर दे रहा है, जिसमें 4 जनवरी से शुरू होगा। ये कोर्स छब्बीस सौ निन्यानवे रुपए में उपलब्ध है, इसके बारे में भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज है आपकी NIOS के डीएलएड अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती और टीईटी में जो है वो शामिल हो सकेंगे। इसके लिए प्रयागराज से न्यूज प्रकाशित हुई है, कल भी हुई थी कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIOS से डीएलएड करने वाले देश भर के 14 लाख और प्रदेश के 1.5 लाख अभ्यर्थी जो है उनके लिए अच्छी खबर है। NIOS से डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी अब उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी और प्रदेश सरकार की शिक्षक भर्ती में शामिल हो सकेंगे। एनसीटीई द्वारा जारी जो आदेश है उसमें कहा गया है कि डीएलएड करने वाले टीईटी पास होने पर शिक्षक भर्ती में शामिल हो सकेंगे। केंद्र सरकार की ओर से देश भर के जो निजी विद्यालय हैं उनमें काम करने वाले जो अप्रशिक्षित शिक्षक हैं उनको प्रशिक्षण देने के लिए NIOS की ओर से डीएलएड का प्रशिक्षण दिया गया था और प्रशिक्षण के बाद एनसीटीई ने NIOS से डीएलएड करने वाले छात्र थे उनको मान्यता देने से मना कर दिया था। पर पटना हाईकोर्ट की ओर से डीएलएड कोर्स को मान्य किए जाने के बाद पूरे देश में डीएलएड को मान्य जो है NIOS वाला जो है उसको कर दिया गया, उसी के बारे में लिखा गया है। और इसका बहुत पुरजोर विरोध भी हो रहा है। कल आपके जो बैच रिप्रेजेंटेटिव हैं डीएलएड बैच के, उन्होंने भी जो है इसका विरोध किया था। नेक्स्ट देखते हैं डीएलएड प्रशिक्षु जो है उन्होंने सौंपा ज्ञापन। इसमें लिखा है कि शुक्रवार को महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद जो है उनको ज्ञापन देकर जल्द नई शिक्षक भर्ती घोषित करने की मांग की है। प्रशिक्षुओं ने रेगुलर डीएलएड करने वालों को टीईटी में शामिल करने, यूपीटीईटी का विज्ञापन जल्द जारी करने और यूपीटीईटी के बाद शिक्षक भर्ती कराने की मांग जो है वो की है। इसी के संदर्भ में मैंने आपको बताया कि मांग करने वालों में रजत सिंह, रोहित तिवारी, अश्वनी सिंह, रोहित दिनकर, नीरज यादव, विपिन, राजू सिंह, रमाकांत यादव, ये सभी लोग जो है वो मौजूद थे। यही चीज मैंने बताई कि पुरजोर इसका विरोध जो है वो हो रहा है।
नेक्स्ट न्यूज़ है, विज्ञापन जो है इसी माह जारी होने की उम्मीद। असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में लिखा है, एजेंसी के चयन के लिए खुला टेंडर, एक सप्ताह में पूरी होगी प्रक्रिया। अमर उजाला से न्यूज़ प्रकाशित है कि प्रदेश के अशासकीय जो महाविद्यालय हैं उनमें असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती शुरू करने के लिए सप्ताह में जो है एजेंसी के चयन पर अंतिम मुहर लग जाएगी और एजेंसी का नाम फाइनल होने के बाद भर्ती के लिए विज्ञापन जो है वो जारी कर दिया जाएगा। बाकी 2016 जो है उसमें पदों पर होनी है भर्ती, 36 आरक्षण पर स्थिति स्पष्ट नहीं। बाकी और भी बहुत सी सारी चीजें इसमें लिखी हुई हैं, आप चाहें तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज है आपकी रिक्त पद भरे तो बावन हजार युवाओं को मिलेगा नौकरियाँ। पचपन सौ रिक्त पदों की भर्ती अलग अलग चरण से लंबित, चालीस हजार से अधिक रिक्त पदों का भर्ती प्रस्ताव जो है वो पहुँचा। बारह हजार से अधिक महिलाओं के लिए इसमें अवसर है। यूपी एस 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 यानी यूपी ट्रिपल एस सी जो है उसके माध्यम से लिखा है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने रिक्त पदों को तेजी से भरने की कार्रवाई जो है की तो चुनावी वर्ष में करीब बावन हजार से अधिक युवाओं को सरकारी नौकरी मिल सकती है। उसी के बारे में यहाँ पर सारी चीजें लिखी हुई हैं। देखते हैं हमारी नेक्स्ट न्यूज की डीएलएड जो शिक्षक हैं उनको भर्ती में बराबरी का मौका देने का जो है वो निर्देश। अमर उजाला से आपकी न्यूज प्रकाशित है जिसमें लिखा है शिक्षा का अधिकार कानून के तहत पंद्रह लाख आयोग जो शिक्षक है उनको कराया गया है कोर्स। केंद्र सरकार ने योग्यता पूरी करने वाले सेवारत शिक्षकों को दी है राहत। इसमें लिखा है कि डीएलएड शिक्षकों को राहत दी है सरकार ने। NIOS के संदर्भ में जो मैंने ऊपर बताया वही सारी चीजें लिखी हैं, उनकी संख्या लिखी है पंद्रह लाख है आयोग शिक्षक, उनको मिलेगा इसका फायदा। एनसीटी के बारे में यहाँ पर भी वही सारी चीजें जो है वो लिखी हुई हैं और यहाँ पर पूरा मामला भी लिखा हुआ है, इसको भी एक बार पढ़ के आपको सुना देते हैं कि सरकार ने संसद में प्रस्ताव पारित कर शिक्षा के अधिकार कानून के तहत करीब पंद्रह लाख अप्रशिक्षित या जो अयोग्य शिक्षक हैं उनको पेशेवर अर्हता प्रदान करने के लिए NIOS से ऑनलाइन डीएलएड कोर्स करवाया था। ये अप्रशिक्षित या अयोग्य शिक्षक सरकारी और निजी स्कूलों में सेवारत थे। कोर्स करने के बाद इन्होंने योग्यता का मापदंड पूरा कर लिया। हालाँकि सरकार ने इनकी जो पेशेवर अर्हता है वो भले ही पूरी करवा दी है, लेकिन बिहार समेत कुछ राज्यों ने इन्हें शिक्षक भर्ती में नए आवेदक के तौर पर अनुमति नहीं दी। इसके बाद जो मामला था वो पटना हाईकोर्ट तक पहुँचा और फरवरी 2020 में कोर्ट ने ऐसे शिक्षकों को आवेदन में अनुमति देने का निर्देश दे दिया था और तभी से फिर एनसीटी के नोटिफिकेशन से हर जगह मान्य कर दिया गया। देखते हैं हमारी अगली और इस वीडियो की लास्ट न्यूज कि सात मार्च तक कराने को किया ट्वीट ट्वीट कि किसके संदर्भ में है, यूपीटीईटी के संदर्भ में कि यूपीटीईटी सात मार्च तक कराने को किया ट्वीट। प्रयागराज से आपकी न्यूज है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा जो टीईटी है वो आपका सात मार्च को कराने और पंचायत चुनाव के बाद नई शिक्षक भर्ती निकालने की जो मांग है प्रशिक्षुओं ने जो है वो तेज कर दी है। ऑल बीटीसी वेलफेयर एसोसिएशन जो है उसके प्रदेश अध्यक्ष विकास सिंह और डीएलएड बीटीसी बीएड के हजारों प्रशिक्षु जो है उन्होंने प्रदेश सरकार को ट्वीट जो है वो किया है और अभ्यर्थियों का कहना है कि पीएनपी जो है इसकी ओर से सात मार्च को टीईटी कराने का प्रस्ताव शासन के लिए भेजा है, लेकिन प्रशासन के ढुलमुल रवैये से परीक्षा पंचायत चुनाव बाद होने के आसार जो है वो दिख रहे हैं, तो इसीलिए संघर्ष लगातार किया जा रहा है। तो यही थी हमारी आज की ओवरऑल न्यूज।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सर्च करके भी टेलीग्राम पर Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं ताकि नोटिफिकेशन वगैरह सारे आपको जो भी डेली होते हैं वो मिलते रहें, कोई भी वीडियो आपका मिस ना हो। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.